पहले तो यूपी से हूँ, डिस्ट्रिक्ट लखीमपुर है। एंड पता है जब उलझने अपार होती हैं तो दर्द अक्सर आ ही जाता है। तो स्टार्ट करता हूँ। बुरे वक्त के खंजर ने तड़पाया था, बुरे वक्त के खंजर ने तड़पाया था, फिर भी पैर नहीं पीछे रखा हमने। बुरे वक्त के खंजर ने तड़पाया था, फिर भी पैर नहीं पीछे रखा हमने। गद्दारों की नई साजिशें सुन सुनकर, गद्दारों की नई साजिशें सुन सुनकर हर दिन नई तरीकों से सीखा हमने। और शुक्रिया शुक्रिया। और असमंजस में खुद हो जाता कभी कभी, असमंजस में खुद हो जाता कभी कभी, दर्द रिहा कर दे मुझको तू थोड़ा सा। असमंजस में खुद हो जाता कभी कभी, दर्द रिहा कर दे मुझको तू थोड़ा सा। अब मैं सुकून की नींद ढूंढता हूँ कब से, पास मेरे बस में आ जाए थोड़ा सा। शुक्रिया। और लिखा है, चार पंक्तियों से सुनाना चाहता हूँ कि आसान सफ़र भी कटता नहीं है, आसान सफ़र भी कटता नहीं है, एक दोस्त की कमी हर पल सताती है। आसान सफ़र भी कटता नहीं है, एक दोस्त की कमी हर पल सताती है। जो कुछ दिन ठहर कर चला गया था यार, उसकी बातें बहुत याद आती हैं। और लिखा है कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर उसका इंतज़ार रहेगा, ज़िंदगी के हर मोड़ पर उसका इंतज़ार रहेगा, वो भले भूल जाए पर मेरा दिल हमेशा बेकरार रहेगा। कभी तो एहसास होगा ही अपने Yaar Ki Dosti का, जन्मों जन्मों तक ये दिल उसकी दोस्ती का तलबगार रहेगा। और चार पंक्तियों से चार पंक्तियां पेश करता हूं कि तुम्हें क्या एहसास होगा मैंने क्या खोया था, तुम्हें क्या एहसास होगा मैंने क्या खोया था, अपनी मोहब्बत से दूर होकर मैं दिन रात रोया था। तुम्हें क्या एहसास होगा कि मैंने क्या खोया था, अपनी मोहब्बत से दूर होकर मैं दिन रात रोया था। और नींद उड़ा के न जाने कहाँ चला गया, आज कई अरसे बाद मैं थोड़ा सोया था। और चार पंक्तियों से स्टार्ट करता हूँ कि तुम्हारी बेरुखी ने मुझे खुद से अनजान कर दिया, तुम्हारी बेरुखी ने मुझे खुद से अनजान कर दिया। बाहर से तो ठीक दिखता गया यार, पर अंदर से तुमने मुझे शमशान कर दिया। खबर, शुक्रिया शुक्रिया, खबर हुई ही नहीं, खबर हुई ही नहीं, इतना बदनाम कर दिया। और दिल के राजों को बताए बैठा था तुमसे, तुमने चंद लम्हों में मुझे सरेआम कर दिया। शुक्रिया शुक्रिया भाई। और और लिखा है कि सबकी आंखों में तो नींदें थी, सबकी, आप सभी की, I mean थक गए होंगे तो ऐसा लगता होगा, थकान में आ जाता है कि लिखा है कि सबकी आंखों में तो नींदें थीं, पर मेरी आंखों में सिर्फ यादों का समंदर था। सबकी आंखों में तो नींदें थीं, पर मेरी आंखों में सिर्फ यादों का समंदर था। यूं ही बीत गई रातें जगते जगते, इस कदर उसका प्यार मेरे अंदर था। और सबने खामियां गिनाने में कसर नहीं छोड़ी थी, सबने खामियां गिनाने में कसर नहीं छोड़ी थी, फिर भी दिल उसकी तरफगारी में मचल रहा था। सबने खामियां गिनाने में कसर नहीं छोड़ी थी, दिल फिर भी उसकी तरफगारी में मचल रहा था। और अपने जीवन का आईना बना लिया था उसे, जिसे और अपने जीवन का आईना बना लिया था। एक बार रिपीट करता हूँ दोबारा कि सबने खामियां गिनाने में कसर नहीं छोड़ी थी, सबने खामियां गिनाने में कसर नहीं छोड़ी थी, फिर भी दिल उसकी तरफगारी में मचल रहा था। और अपने जीवन का आईना बना लिया था उसे, जिसे देखकर मैं हर रोज संभल रहा था। और एक मैंने मोस्टली लिखा है, सोचा था कि ज़रूर सुनाऊंगा कि दिल में मोहब्बत का समंदर था। सुनिएगा, दिल से सुनिएगा, क्योंकि मैं ऑलवेज दिल से ही लिखता हूँ, कभी भी दिमाग का इस्तेमाल नहीं करता, तो आप लोग भी दिल से सुनिएगा। ओके। दिल में मोहब्बत का समंदर था, प्यार बेहद दिल के अंदर था। अब हम भी उन गलियों से गुजरने लगे थे, मुस्कुराकर देखकर फिसलने लगे थे। काम हर दिन का ऐसे ही जारी था। मेरा पापा भी एक मंदिर का पुजारी था। वो कहते थे लड़कियों को देखना पाप होता है, भगवान का बहुत बड़ा दिया हुआ श्राप होता है। ये सब सुनकर सिर चकरा जाता था। जब सोते थे फिर उसका ख्याल आ जाता था। और जर्रे जर्रे को इस तरह मैंने अपनी मोहब्बत में तब्दील कर दिया, और उसी लड़की ने मुझे भरे बाजार में जलील कर दिया। और शुक्रिया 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 भाई, शुक्रिया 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 शुक्रिया। विवेक भाई, आपकी खास तवज्जो चाहता हूं कि बस देखकर मुस्कुरा देती थी, बस देखकर मुस्कुरा देती थी, जैसे सारे गमों को भुला देती थी। मैं उसके साथ सपने सजाने लगा था, उसको धीरे धीरे मैं आजमाने लगा था। चांद से दिखने वाली लड़की अंदर से कुछ और थी, काले दिल में जाल बिछाए लगती बिल्कुल मौन थी। और उसके चक्कर में पड़कर मैं मोहित हो जाता था। रात के देखे हुए दोबारा सपनों में खो जाता था। ऐसा भूत चढ़ा था उसको घर से लेकर निकल लिया। मैंने अपने माँ बाप के जिंदा सपनों को ऐसे कुचल दिया, जिस्म को छुआ तक नहीं रूह को अर्पण कर दिया। प्यार में मैंने सब कुछ समर्पण कर दिया, और जिसकी कोई इज्जत नहीं थी, और जिसकी कोई इज्जत नहीं थी, उसको अपनी मोहब्बत में हीर कर दिया। और उसी लड़की ने मुझे भरे बाजार में जलील कर दिया। शुक्रिया भाई, शुक्रिया भाई। और इस पोएम की लास्ट पंक्तियां हैं कि कुछ हफ्ते पहले सुना था कि उसका कोई रकीब है, कुछ हफ्ते पहले सुना था कि उसका कोई रकीब है, पर मेरे दिल ने कहा वो तो सिर्फ मेरे करीब है। धीरे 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 उसकी सच्चाई का पता चलने लगा था, दिल फिर भी उसकी तरफगारी में मचलने लगा था। धीरे धीरे उसकी सच्चाई का पता चलने लगा था, दिल फिर भी उसकी तरफगारी में मचलने लगा था। शायद ये मेरी पहली मोहब्बत का खुमार था, प्यार वाकई में उस लड़की से बेशुमार था। और जिंदगी के पहिए को इस कदर उसने कीचड़ में गिरा दिया, मेरी मोहब्बत का उसने आखिर कैसा सिला दिया। ये सब सोच सोच कर दिल रो रहा था, अपना होते हुए भी सब कुछ खो रहा था। नींद कैदी हो गई, सपनों को मार दिया था, खंजर ऐसे उसने सीने में उतार दिया था, खंजर ऐसे उसने सीने में उतार दिया था। और जिसके इंतजार में तड़प तड़प कर इन आंखों को नीर कर दिया, और उसी लड़की ने मुझे भरे बाजार में जलील कर दिया। शुक्रिया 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 शुक्रिया। और सर एक लास्ट है, एक लास्ट मैं सुनाना चाहता हूँ, सो आप सुन लीजिए। मेरे लाख जोर लगाने पर, मेरे लाख जोर लगाने पर उनकी मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी थी। वो मेरे करीब आने से थोड़ा सा घबरा रहे थे, बस यही कमी उनकी मुझे खलने लगी थी। मेरे लाख जोर लगाने पर उनकी मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आने लगी थी। मेरे लाख जोर लगाने पर उनकी मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आने लगी थी। वो मेरे करीब आने से थोड़ा सा घबरा रहे थे और यही कमी उनकी मुझे खलने लगी थी। फिर भी मैं अपने जज्बातों को दिल में ही दबाता गया, फिर भी मैं अपने जज्बातों को दिल में ही दबाता गया और उन्हें एहसास तक नहीं हुआ और मैं उनकी ज़िंदगी से दूर जाता गया। वो दिखावे की शायद मोहब्बत करने लगे थे। कहते नहीं है कि कभी कभार ऐसा होता है कि हम जिसे चाहते भी नहीं है, लेकिन उसको ऐसे उसे ऐसे बातें करते हैं कि उसे फील होता है कि नहीं यार भाई हमसे अच्छा कोई नहीं है, और शायद ऐसा लगने लगता है कि ये मुझे चाहता है, कुछ ऐसा होता है। तो मैंने लिखा था वो दिखावे की मोहब्बत, वो शायद दिखावे की मोहब्बत करने लगे थे, कभी समझ ही नहीं पाए थे मेरे दिल को, वो मेरे शहर से दूर चलने लगे थे। और विवेक भाई एक बात है कि यार चाहे जो भी हो, मतलब अगर आपका कोई सगा है, जैसे आपको कोई चाहता है ना, अगर आपको छोड़ के जाएगा तो फिर दूसरी जगह खुश हो ही नहीं सकता यार, क्योंकि वो <laughs> तो बस वही लाइन लिखा है कि वो दिखावे की शायद मोहब्बत करने लगे थे, कभी समझ ही नहीं पाए थे मेरे दिल को, वो धीरे धीरे मेरे शहर से दूर चलने लगे थे और बेगानी राहों में कुछ दिन भटक कर फिर अपनों की फरियाद करने लगे थे। लास्ट लाइन है कि बेगानी राहों में कुछ दिन भटक कर फिर अपनों की फरियाद करने लगे थे और कातिलाने शहर में सुकून ढूंढने चले थे, आज वो फिर मेरे पास लौटने लगे थे। शुक्रिया शुक्रिया भाई।